The Great Ruler Chapter 24 Promise. उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के उत्तर पश्चिमी किनारे पर स्थित है। यह उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी से लगभग एक दिन दूर है। इस विशाल क्षेत्र को उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के भीतर सबसे लोकप्रिय स्थान माना जा सकता है। यद्यपि उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र कई खतरों से भरा है, लेकिन जोखिम जितना अधिक होगा, पुरस्कार उतने ही अधिक होंगे। इन पुरस्कारों को प्राप्त करने के लिए कई व्यक्ति अपने उत्तराधिकारियों को उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र में प्रवेश करने से पहले अपना स्थान लेने देंगे। कुछ व्यक्ति पुरस्कार प्राप्त करने में सक्षम होंगे, लेकिन कुछ सड़े हुए पत्तों के नीचे दफन हो जाएंगे। प्रशिक्षण के लिए उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र की ओर बढ़ना उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी में एक महत्वपूर्ण घटना माना जाता था। हेवन क्लास के लगभग आधे छात्र भाग लेंगे। जैसा कि वे चुपचाप अकादमी के अंदर प्रशिक्षण लेते थे, वे जानते थे कि उन्हें वास्तविक लड़ाई की सबसे अधिक आवश्यकता है। और केवल वास्तविक लड़ाई ही किसी व्यक्ति के दिमाग को कठिन बना देगी। मजबूत बनने के रास्ते पर यह एक आवश्यक चीज है। न केवल उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र विभिन्न प्रकार के आध्यात्मिक जानवरों से भरा था, बल्कि कुछ कुख्यात पात्रों सहित बदनाम व्यक्तियों का एक विविध समूह भी था। खूनी और निर्दयी पात्रों की तुलना में उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के छात्र एक भेड़ की तरह थे। भले ही वे कमजोर नहीं थे, लेकिन अगर लड़ाई वास्तव में हुई तो वे इन निर्दयी व्यक्तियों के लिए एक सभ्य प्रतिद्वंद्वी नहीं होंगे। इसलिए उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी ने छात्रों की सुरक्षा के लिए एक शक्तिशाली गार्ड बल भी भेजा। ईस्ट ब्रांच के टीचर मो और वेस्ट ब्रांच के टीचर शी भी उनका अनुसरण करेंगे। ये दो व्यक्ति आत्मा के चरण में वास्तविक पावरहाउस थे। ऐसी कई आत्माएं नहीं होनी चाहिए जो दो आत्मा चरण पावरहाउस के सामने बुरे इरादों को रखने की हिम्मत करें। सुबह सुबह उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी की फील्ड ट्रेनिंग टीम ने निकलना शुरू कर दिया। हालांकि वे केवल उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के बाहरी इलाके में पहुंचे जब सूर्यास्त था। चूंकि अंधेरा हो रहा था, इसलिए जब वे वहां पहुंचे तो उन्होंने अपना शिविर स्थापित किया क्योंकि अंधेरा उस जगह को घेर रहा था। शिविर से एक शिविर की आग उठ गई। यह स्पष्ट था कि उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के कई छात्र ऐसी जगह पर नहीं आएंगे। इस प्रकार उनमें से कई उत्साहित थे और एक जीवंत वातावरण ने शिविर को घेर लिया। इस जीवंत वातावरण ने दूसरों को अंधेरे में उन्हें घूरने पर मजबूर कर दिया। उनमें से अधिकांश साहसी थे और वे जानते थे कि ये व्यक्ति उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के गर्म सिर वाले व्यक्ति थे।
वे केवल अंधेरे में घूमते थे क्योंकि वे चले गए थे। उनकी आंखों में ये छात्र गुडी टू जूते शायद डर से कांप रहे होंगे जब वे कैंपफायर के बगल में एक शातिर आध्यात्मिक जानवर मुँह चेन का सामना करते हैं। उसने शिविर के बाहर अंधेरे को देखा। दूर दूर तक जानवरों से तरह तरह की खूनी दहाड़ें गूंज रही थीं। यह दृश्य उसे कुछ हद तक परिचित था, लेकिन आध्यात्मिक मार्ग की उनकी यादों की तुलना में केवल माहौल बहुत कम क्रूर और खूनी था। मुँह चेन एक पल के लिए कांप गया। फिर एक पतला हाथ अचानक पीछे से बढ़ा और उसके कंधे को थपथपाया। जब हाथ मुँह चेन के कंधे पर उतरा तो उसकी काली आंखें तुरंत ठंडी हो गईं। उसका पूरा शरीर ऐसे तनाव में आ गया जैसे कोई जगुआर अपने शिकार के लिए अंदर आ रहा हो। उसका हाथ बाहर निकल गया और हाथ को कसकर जकड़ लिया। आउच! दर्द का रोना शुरू हो गया। इसके बाद ही मुँह चेन ठीक हुआ और वह तांग कियान एर को देखने के लिए मुड़ा, जो उसके पीछे था। उसकी आंखों के भीतर ठंडापन जल्दी से गायब हो गया क्योंकि उसने अजीब तरह से अपने सिर को छुआ और हाथ छोड़ दिया। तुम क्या कर रहे हो? दर्द होता है। तांग कियान एर ने गुस्से में मुँह चेन पर शिकायत की क्योंकि वह उसके बगल में बैठ गई और अपनी कलाई रगड़ दी। क्षमा करें। मुँह चेन ने एक कड़वी हंसी छोड़ दी। आध्यात्मिक रोड में एक साल के परीक्षण ने उनके शरीर को सहज रूप से सतर्क कर दिया। उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र में लौटने पर इस सतर्क प्रवृत्ति को उनके द्वारा हमेशा दबा दिया गया था। हालांकि वह फिर से एक परिचित वातावरण में लौट आया, इसलिए उसने वास्तव में इस सतर्कता को फिर से जागृत किया। यह क्या है? तांग कियान एर चिल्लाया, लेकिन उसकी आंखें मुंह चेन पर टिकी रहीं। आखिरकार लड़कियां हमेशा काफी चौकस होती हैं। जब मुंह चेन ने पहले उसकी कलाई पकड़ी तो उसे ठंड महसूस हुई। अगर उसने दर्द की आवाज नहीं आने दी तो मुंह चेन सीधे उसकी कलाई को कुचल सकता था। मुंह चेन ने उसके सामने कैंपफायर को देखा और एक पल के लिए चुप हो गया। उसने कहा, अगर कोई मेरे लिए आध्यात्मिक मार्ग पर पहले की तरह ही हरकत करता तो शायद मैं उसे मार डालता। क्योंकि अगर मैं उसे नहीं मारता हूँ तो मैं वह हो सकता हूँ जो मारा जाएगा। तांग कियान एर एक पल के लिए जम गया और उसने शांत लड़के को देखा। जब उन्होंने मारो शब्द कहा तो उनका चेहरा ज्यादा नहीं बदला। ऐसा लगता था जैसे वह इसके आदी थे। फिर आध्यात्मिक मार्ग काफी भयानक लगता है, तांग कियान ने बुदबुदाया। उनकी नजर में स्पिरिचुअल रोड काफी रहस्यमयी था। यह कहा जाता है कि आध्यात्मिक मार्ग छोड़ने वाले कई व्यक्ति उस मामले के बारे में बात नहीं करेंगे।
हालाँकि, आध्यात्मिक रोड से जो लोग निकले, वे सभी बेहद शक्तिशाली थे। इस प्रकार, इसने तांग कियान, एर जैसे कई युवा लड़कों और लड़कियों को उस जगह के लिए तरसने के लिए मजबूर कर दिया। हालाँकि, भोले व्यक्तियों के रूप में, वे नहीं जानते थे कि उन्हें असामान्य शक्ति प्राप्त करने के लिए इस पागल जगह से बाहर निकलना होगा। मू चेन धीरे से मुस्कुराया और खुद से बुदबुदाया, उस जगह पर, हर किसी को एक प्रतियोगी माना जाता है। वे सभी बेहद क्रूर प्रतियोगी भी हैं। कुछ पागल व्यक्ति हैं, जो आपके प्रति शांति से मुस्कुराएँगे, फिर भी वे अगले पल में आपकी छाती में एक खंजर डाल देंगे। इसलिए, उस स्थान पर विश्वास कुछ दुर्लभ है। हालाँकि, अगर आप इसे खोजने में सक्षम हैं, तो यह कुछ ऐसा होगा जिसे आप अपने जीवन के बाकी हिस्सों के लिए संजोएँगे। मू चेन ने चुपचाप सांस ली। चांदी के बालों वाली लड़की को याद करते हुए उसका चेहरा कोमल लग रहा था। वह एक पागल व्यक्ति था जिसके बारे में वह भी परेशान महसूस करता था। आधे साल के दौरान जब उसने उसका पीछा किया, तो मू चेन ने उसके साथ तीन बार लड़ाई की। वह दो बार जीता, लेकिन आखिरी बार, लड़की ने स्थिति को उलट दिया और एक काली लंबी तलवार, जो रात के आकाश में भूत की तरह थी, उसके गले पर रुक गई। यह स्पष्ट था कि उसने उस समय को पूरी तरह से जीत लिया। उसे केवल धीरे से उस पर वार करने की जरूरत थी और वह हमेशा के लिए आध्यात्मिक रोड में रहता। हालाँकि, उसने उस पर चाकू नहीं मारा। अंधेरे में, उसकी कांच जैसी आँखें उसे बहुत देर तक घूरती रहीं। फिर, उसने धीरे से अपनी तलवार वापस ले ली और धीमी आवाज में कहा, मैं तुम्हें नहीं मारूँगी। आपको मेरे साथ आना चाहिए। उस पल, मू चेन थोड़ी देर के लिए दंग रह गया। फिर, उन्होंने वह सवाल पूछा जो वह छह महीने पहले से जानना चाहते थे, आपने इतने लंबे समय तक मेरा पीछा क्यों किया? अगर मैंने तुम्हें नहीं बचाया होता, तो तुम बहुत पहले मर चुके होते। जब वह पहली बार उससे मिला, तो वह एक खतरनाक स्थिति में फंस गई थी। पाँच चालाक पागल व्यक्ति उसे मारना चाहते थे। मूल रूप से, मू चेन ने उसकी मदद करने की योजना नहीं बनाई थी, लेकिन शायद इसलिए कि वे व्यक्ति कष्टप्रद थे या शायद यह उदासी थी जो उसकी ग्लास जैसी आँखों में दिखाई दी, उसने हार मान ली। उसने उसे बचा लिया, फिर भी वह उन पाँचों के साथ मुसीबत में पड़ गया। उसके बाद एक सप्ताह के लिए, मू चेन घायलों को ले आया क्योंकि वे भाग गए थे। हालाँकि, मू चेन ने धीरे धीरे उसके बाद अगले दस दिनों में पाँच परेशान व्यक्तियों को हराया। उसने उनमें से तीन को मार डाला और शेष दो ने हार मान ली। लेकिन जब वह आखिरकार पाँच परेशान व्यक्तियों से छुटकारा पा गया, तो वह बिल्कुल भी आराम नहीं कर सका। लड़की, जिसने कभी उससे एक शब्द भी नहीं कहा था, ने अपनी तलवार निकाली और आधे साल तक उसका पीछा किया।
जब लड़की ने मुचेन का सवाल सुना तो वह एक पल के लिए सोचने लगी। फिर, वह जवाब सुनने से पहले हिचकिचाई, जिसने मुचेन को लगभग खून से बाहर निकाल दिया, मैं आपके बारे में अच्छी राय नहीं रखना चाहता। मैं केवल अपनी ट्रेनिंग पर ध्यान देना चाहता था। अगर मेरे पास आपके बारे में एक अनुकूल राय है तो मैं विचलित हो जाऊँगा। तुम पागल हो, उस क्षण मुचेन इसे सहन नहीं कर सका और इन शब्दों को धुंधला कर दिया। तो अब तुम क्या कर रहे हो? मुचेन ने शक्तिहीन रूप से पूछा। मैंने आपको मारने की योजना पहले बनाई थी, लेकिन ऐसा लगता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता। लड़की ने इस बात को गंभीरता से लिया। धुंधली चांदनी ने सुंदर चेहरे को रोशन किया जो अंततः एक आपदा का कारण बन जाएगा। उसने भौहें सिकुड़ी और कहा, ऐसा लगता है कि इन छह महीनों के बाद भी मेरे पास आपके बारे में एक अनुकूल राय है। मू चेन ने शब्दहीन रूप से आकाश की ओर देखा। उन्होंने अब आधे साल तक एक दूसरे का शिकार किया था, फिर भी आप वास्तव में कहते हैं कि आपके पास मेरे बारे में एक अनुकूल राय है? मैंने अभी तुम्हें नहीं मारा है, इसलिए तुम मुझे अपना जीवन देना चाहते हो। इसलिए, आप मेरे साथ एक टीम बनाएँगे। जब मेरे पास आपके बारे में अनुकूल राय नहीं होगी तो मैं आपको मार दूँगा। क्या आप एक कुत्ता पालने की कोशिश कर रहे हैं? अगर मैंने तब तक तुम्हें नहीं मारा तो मैं तुम्हें जाने दूँगा। मू चेन ने असहाय होकर अपना सिर हिला दिया। वह पीछे मुड़ा और कहा, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं आपको सभी पीठ के छुरों से बचा सकता हूँ। जब तक तुम मुझे हानि नहीं पहुंचाओगे, मैं तुम्हारी रक्षा करूँगा चाहे वह आध्यात्मिक मार्ग में हो या महान हजार दुनिया में। लड़की एक पल के लिए हिचकिचाई, इससे पहले कि उसने धीरे से मुँह चेन की ओर कहा, जो पीछे मुड़ा। मुँह चेन के कदम थम गए। लड़की की कोमल आवाज़ अंतरिक्ष में प्रवेश करती प्रतीत हुई और सीधे उसके दिल पर लगी। इससे उसकी आँखें गर्म हो गईं। आप आमतौर पर बोलते नहीं हैं, फिर भी मैंने कभी नहीं सोचा था कि जब आप ऐसा करेंगे तो यह इतना दिल को छू लेने वाला होगा। मुँह चेन पीछे मुड़ा और मुस्कुराया। उसने एक आह भरी और चलते हुए उसने उसकी ओर एक हाथ बढ़ाया। तो चलो खुशी से सहयोग करते हैं। लड़की का चेहरा, जो हमेशा शांत और भावहीन रहता था, अचानक एक हल्की मुस्कान छोड़ देता है। उस पल में, उसकी सुंदरता ने वास्तव में चांदनी को चमकहीन बना दिया। बाद में, उसने अपना ठंडा हाथ बढ़ाया और धीरे से मुँह चेन का हाथ हिलाया। यह मेरा आपसे वादा है। The Great Ruler Chapter 25 Spiritual Beast Soul Essence. बढ़ते कैंपफायर से गर्म आग की रोशनी ने तांग कियान एर के शरीर को रोशन किया। हालाँकि, वह अभी भी काफ़ी ठंड महसूस कर रही थी। यह ठंड मू चेन के आध्यात्मिक मार्ग के वर्णन से आई थी जिसे वह कभी प्रवेश करने के लिए तरस रही थी।
ऐसा लगता है कि आध्यात्मिक सड़क एक अद्भुत जगह नहीं है, यह भाग्यशाली है कि मैं नहीं गया। अन्यथा, मेरी हड्डियाँ भी नहीं रहेंगी। तांग कियानेर का दिल अनियमित रूप से धड़कता है क्योंकि वह बोलती है। उसने कल्पना नहीं की थी कि अगर उसे ऐसी जगह पर जीवित रहना पड़े जहां वह किसी पर भरोसा नहीं कर सकती थी तो वह कितनी चिंतित होगी। यह शुरू से ही एक अच्छी जगह नहीं थी। मू चेन मुस्कुराया और अपना सिर उठा लिया। उन्होंने देखा कि शिक्षक मो सभी का हाथ हिलाकर अभिवादन कर रहे थे और कई छात्रों ने अपनी नज़र घुमाई। इस बार के उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र प्रशिक्षण के लिए यह जगह हमारा शिविर होगा। आप सभी कल इस जगह से निकलेंगे और प्रशिक्षण के लिए उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र में जाएंगे, जहां आप सीधे आध्यात्मिक जानवरों के खिलाफ सामना करेंगे। ऐसा होने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि आध्यात्मिक जानवरों को तीन रैंकों में विभाजित किया गया है, उच्च, मध्य, निम्न। उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के बाहरी इलाके में अधिकांश निम्न रैंक आध्यात्मिक जानवर होंगे। हालांकि, आपको अभी भी इससे निपटने के लिए टीम बनाने की आवश्यकता होगी। शिक्षक मो ने चारों ओर देखा क्योंकि उसकी शांत आवाज पूरे शिविर में गूंज रही थी। हर एक छात्र ध्यान से सुन रहा था। वे जानते थे कि यह एक नकली लड़ाई नहीं है, बल्कि एक सच्ची लड़ाई है। एक भी गलती उन्हें आध्यात्मिक जानवरों के लिए भोजन बनने का कारण बन जाएगी। निम्न रैंक आध्यात्मिक जानवर लगभग एक आध्यात्मिक आंदोलन चरण की ताकत पर हैं, मध्य रैंक आध्यात्मिक पशु आध्यात्मिक रोटेशन चरण हैं, उच्च रैंक आध्यात्मिक जानवर आत्मा चरण के बराबर हैं। उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र की गहराई में उच्च रैंक आध्यात्मिक जानवर मौजूद हैं। इसलिए आपको निश्चित रूप से उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र की गहराई में प्रवेश नहीं करना चाहिए। जब शिक्षक मो ने यह बात कही तो उनकी आवाज़ पहले से ही काफी गंभीर हो गई थी। यहाँ तक कि उन्हें उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र की गहराई में उच्च रैंक आध्यात्मिक जानवरों से निपटने में परेशानी होगी। अकादमी से बाहर आए ये छात्र एक रक्षाहीन भेड़ की तरह होंगे, हर किसी ने अपना सिर हिलाया। वे इतने मूर्ख नहीं थे कि वे अपने जीवन के साथ मजाक कर सकें। एक उच्च रैंक आध्यात्मिक जानवरों का उल्लेख नहीं करने के लिए, यदि वे एक मध्य रैंक आध्यात्मिक जानवर का सामना करते हैं तो वे बहुत दूर भाग जाएंगे। इस प्रशिक्षण के अंत में शीर्ष तीन टीमों का प्रत्येक सदस्य संचय अमृत प्राप्त करने में सक्षम होगा। शिक्षक मो ने उसकी अभिव्यक्ति को थोड़ा आराम दिया। उसने उन लड़कों और लड़कियों को देखा जिनकी आंखें चमक उठी और मुस्कुराते हुए कहा, इसलिए एक उत्कृष्ट परिणाम प्राप्त करने के लिए आपको अपने साथी के साथ मिलकर काम करना चाहिए। अभी अपनी ताकत के साथ आपको उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के बाहरी इलाके में जीवित रहने के लिए सहयोग करना चाहिए।
हाँ, छात्रों ने एक स्वर में जवाब दिया। आध्यात्मिक जानवरों का शिकार करने के बाद आपको आत्मा सार को इकट्ठा करना याद रखना चाहिए। यद्यपि लो रैंक स्पिरिचुअल बीस्ट का आत्मा सार कुछ ऐसा नहीं है जिसे एक स्पिरिट स्टेज पावरहाउस निगल लेगा, इसका उपयोग आपके प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के लिए किया जाएगा। मू चेन ने अपना सिर हल्का सा हिलाया। एक स्पिरिट स्टेज पावरहाउस में आध्यात्मिक जानवर के आत्मा सार को निगलने की क्षमता होती है। अपनी ताकत के साथ, वे स्वाभाविक रूप से एक आम आध्यात्मिक जानवर के लिए एक फैंसी नहीं ले जाएंगे। शिक्षक मो, तुम भी एक आत्मा चरण पावरहाउस हो, तुमने किस जानवर की आत्मा का सेवन किया? कुछ छात्रों ने जिज्ञासा में पूछा। वे एक पशु आत्मा को निगलने की विशेष क्षमता में काफी रुचि रखते थे जो एक आत्मा चरण के पास होता है। जब शिक्षक मो ने इन शब्दों को सुना, तो वह थोड़ा हिचकिचाया। फिर, उन्होंने तुरंत एक हाथ से एक मुहर बनाई और उनके शरीर से एक शक्तिशाली आध्यात्मिक ऊर्जा उत्पन्न हुई। सुनहरी रोशनी उसके पीछे घनीभूत हो गई और यह वास्तव में एक विशाल सुनहरे भेड़िए में बन गई जो आकाश में रोया। विशाल भेड़िया के शरीर की सतह पर एक बिजली पैटर्न वहां लग रहा था। यह बहुत शक्तिशाली और असाधारण लग रहा था। वाह! शिविर से आश्चर्यचकित आवाजें उठीं। यहाँ तक कि शिविर के दूसरी तरफ स्थित वेस्ट ब्रांच के छात्रों ने भी अपनी नजरें घुमाईं। वे शिक्षक मो के पीछे विशाल सुनहरे भेड़िए से थोड़ा चौंक गए थे। शिक्षक शी, जो वेस्ट ब्रांच को नियमों को भी समझा रहे थे, ने इस पर ध्यान दिया और अपने होंठों को थपथपाया। उसका शरीर हिल गया और एक शक्तिशाली आध्यात्मिक ऊर्जा का विस्फोट हुआ। उसके पीछे एक काले शेर की आकृति दिखाई दी। शेर की पीठ पर एक भूरे कछुए का खोल था। सभी छात्रों ने आध्यात्मिक पशु आत्मा सार को देखा जिसे आत्मा मंच पावरहाउस ने निगला और बुलाया। वे ईर्ष्यालु थे। यह शक्ति कुछ ऐसी थी जो वे चाहते थे। मैंने high rank spiritual beast golden thunderwolf के आत्मा सार का सेवन किया। गोल्डन थंडरवोल्फ को असंख्य बीस्ट रिकॉर्ड में स्थान दिया गया है। हालांकि, इसे उच्च स्थान नहीं दिया गया है। यह पृथ्वी रैंकिंग के केवल तीन सौ बयासीवें स्थान पर है। शिक्षक शी ने high rank spiritual beast rock turtle lion की आत्मा सार का सेवन किया। इसे पृथ्वी रैंकिंग के तीन सौ नब्बेवें स्थान पर रखा गया है। शिक्षक शी की हरकत देखकर शिक्षक मो मुस्कुराए। बाद में, उसने अपना हाथ हिलाया और सुनहरा भेड़िया उसके पीछे से गायब हो गया। यह इतना अद्भुत आध्यात्मिक जानवर है, फिर भी यह केवल असंख्य बीस्ट रिकॉर्ड की पृथ्वी रैंकिंग के 300 के दशक में कहीं स्थान पर है।
तो क्या शीर्ष सौ पृथ्वी रैंक आध्यात्मिक जानवर और भी पागल नहीं होंगे? असंख्य बीस्ट रिकॉर्ड के लिए पौराणिक स्वर्ग रैंकिंग भी है, क्या यह बहुत अधिक हावी नहीं होगा? कुछ छात्रों ने कहा, बस पृथ्वी रैंकिंग यह अद्भुत थी, बस असंख्य बीस्ट रिकॉर्ड के लिए स्वर्ग रैंकिंग कितनी भयानक होगी? आध्यात्मिक जानवर जो असंख्य जानवर रिकॉर्ड की पृथ्वी रैंकिंग में शीर्ष सौ में प्रवेश करने में सक्षम हैं, वे कोई साधारण आध्यात्मिक जानवर नहीं हैं। उनकी ताकत एक स्पिरिट स्टेज पावरहाउस से बहुत अधिक है और तीन स्वर्ग चरण के स्तर पर एक पावरहाउस के बराबर है। इसलिए, उन्हें स्वर्ग रैंक आध्यात्मिक जानवरों के रूप में जाना जाता है, संक्षेप में स्वर्गीय जानवर। इस बिंदु पर कहने के बाद, शिक्षक मो ने अचानक मुँह चेन पर नज़र डाली। मुँह चेन समझ गया कि उसका क्या मतलब था। ऐसा इसलिए है क्योंकि मुँह चेन के पिता ने ड्रैगन फायर बर्ड का सेवन किया था, जिसे पृथ्वी रैंकिंग के शीर्ष सौ में स्थान दिया गया था। इस प्रकार, ड्रैगन फायर पक्षी को स्वर्ग रैंक हासिल करना चाहिए था। आमतौर पर, एक आत्मा चरण पावरहाउस के लिए एक आध्यात्मिक जानवर के आत्मा सार को निगलना काफ़ी मुश्किल होना चाहिए जो उनसे अधिक मजबूत है। मुँह फैन के लिए इसे निगलने में सक्षम होने के लिए वह काफ़ी भाग्यशाली रहा होगा। मुँह फैन की ताकत निश्चित रूप से इस वजह से उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के भीतर नौ क्षेत्र लॉर्ड्स के बीच भी शीर्ष तीन में है। आत्मा चरण तक पहुँचने के बाद सबसे मजबूत हमला करने का तरीका अंततः आध्यात्मिक जानवर का आत्मा सार है जिसे उन्होंने निगल लिया था। इसे एक शक्तिशाली लड़ाकू बल माना जाता है। इसलिए, यह स्वाभाविक था कि उनकी ताकत मजबूत होगी यदि वे एक मजबूत आध्यात्मिक जानवर का सेवन करते हैं। असंख्य बीस्ट रिकॉर्ड की स्वर्ग रैंकिंग में अस्तित्व के लिए। शिक्षक मो एक पल के लिए रुका और तुरंत मुस्कुराया, यहाँ तक कि महान हजार दुनिया में संप्रभु मंच पर शक्तिशाली व्यक्ति भी आसानी से उन पर हमला करने की हिम्मत नहीं करेंगे। ठीक है, अब समय आ गया है। आप सभी को आज पहले आराम करना चाहिए। उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र का प्रशिक्षण आधिकारिक तौर पर कल सुबह शुरू होगा। शिक्षक मो ने महसूस किया कि उसने बहुत कुछ कहा। उसने उत्साहित युवकों को रोकने के लिए हाथ हिलाया। जब हर किसी ने इन शब्दों को सुना, तो वे तितर बितर हो गए क्योंकि वे अपने साथ थोड़ा उत्साह वापस ले जाते हैं। मू चेन भी अपने तंबू में लौट आया और प्रशिक्षण के लिए अपनी आंखें बंद कर ली। उन्होंने एक बार फिर यह देखने की कोशिश की कि क्या वह दूसरे असीम डेथ सील को संघनित कर सकते हैं। एक शांतिपूर्ण रात बीत गई। अगली सुबह, जब सुबह हुई, तो कई छात्र पहले से ही शिविर में तैयार थे। वे विशाल जंगल के अंदर उत्साह से देख रहे थे। मू चेन तांग कियान एर के साथ था। उसने अपनी आंखें इधर उधर घुमाई और पास में टेन की शान को देखा।
मो लिंग वास्तव में उसके बगल में था। ऐसा लगता है कि दोनों ने एक टीम बनाई है। इससे मू चेन थोड़ा हैरान रह गया। आखिरकार, मो लिंग के पास एक आध्यात्मिक आंदोलन चरण के अंतिम चरण की ताकत थी। अगर वह किसी के साथ टीम बनाने के लिए ढूंढना चाहता था तो टेन किंगशान की तुलना में कई लोग अधिक उपयुक्त हैं। मू चेन, आ, पने कियान, एर के साथ एक टीम बनाई है? ओह, मैंने किंगशान के साथ एक टीम बनाई। चूँकि वह एक नवागंतुक हैं, इसलिए यहाँ आना थोड़ा जोखिम भरा होगा। मैंने सोचा कि मुझे उसका थोड़ा ख्याल रखना चाहिए। मो लिंग ने कहा कि जैसे ही उसने मू चेन को देखा और वह टेन किंगशान को ले आया। मू चेन थोड़ा मुस्कुराया और अपना सिर हिलाया। मो लिंग के शब्दों से वह बता सकता था कि वह उसके साथ एक अच्छा रिश्ता बनाना चाहता था। ऐसा लगता है कि मो लिंग टेन किंगशान की देखभाल करना चाहता था क्योंकि वह उसके साथ एक अच्छा रिश्ता बनाना चाहता था। सीनियर मो लिंग निश्चित रूप से विचारशील है। मू चेन मुस्कुराया। मो लिंग के प्रति उनके मन में कोई बुरी भावना नहीं थी। इसलिए उन्होंने उसके साथ संबंध बनाने में कोई आपत्ति नहीं की। वे कुछ देर तक बातें करते रहे और हंसते रहे। फिर अचानक उनकी आवाजें बंद हो गईं। उनके दाईं ओर से व्यक्तियों का एक समूह अचानक अलग हो गया और कुछ परिचित आंकड़े मू चेन के सामने दिखाई दिए। समूह का नेतृत्व करने वाले लियु यांग थे, जो अकादमी प्रतियोगिता में मू चेन से हार गए थे। लियु यांग ने मू चेन को देखा। उसकी आंखें थोड़ी ठंडी थीं। अकादमी प्रतियोगिता के दौरान लड़ाई ने उनकी प्रतिष्ठा को काफी प्रभावित किया था। यद्यपि उनके बड़े भाई लियु मुबाई थे, लेकिन जब उन्होंने हेवन क्लास में प्रवेश किया तो गुप्त रूप से उनका मजाक उड़ाया गया। इस प्रकार, उसका दिल अभी भी क्रोध से भरा हुआ था। मू चेन ने केवल लियु यांग पर एक नज़र डाली, इससे पहले कि उसने अपना सिर उसके बगल वाले पर झुका दिया। वहां, एक लंबा और बुरा लड़का उसे दिलचस्पी में घूर रहा था। तुम वह मू चेन हो? मैंने सुना है कि आपकी प्रतिष्ठा हाल ही में इतनी छोटी नहीं है। पीले कपड़ों में लड़का मू चेन को देखते हुए मुस्कुराया और लापरवाह तरीके से बोला, चेन टोंग, आप क्या चाहते हैं? मो लिंग ने जब इन दोनों लड़कों को देखा तो उसने भौहें उठाकर गहरी आवाज में पूछा। मू चेन का चेहरा शांत रहा। चेन टोंग, यह नाम उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी में काफी प्रसिद्ध था। हालांकि वह लियु मुबाई से तुलना नहीं कर सका, फिर भी वह उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी में कुल मिलाकर तीसरे स्थान पर है।
वह आध्यात्मिक आंदोलन चरण लेट चरण में है और मो लिंग की तरह है, एक महत्वपूर्ण व्यक्ति जिसे उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी पोषण पर केंद्रित करती है। इससे पहले, आप हमेशा ऐसे थे जो अधिकार दिखाने की कोशिश करते थे। आने की हिम्मत करने से पहले आपको किसी को अब क्यों लाना है? मू चेन ने लियू यांग पर नज़र डाली और वह बोलते हुए मुस्कुराया। ओह, तुम बहुत घमंडी हो। आइए हम अपना परिचय दें। मैं वेस्ट ब्रांच का चेन टोंग हूँ। मैं बहुत समय पहले आध्यात्मिक मार्ग के लिए अर्हता प्राप्त करने वाले एकमात्र व्यक्ति से मिलना चाहता था। चेन टोंग ने अपना हाथ पकड़ा और हंसने लगा। चलो चलते हैं। मू चेन ने एक हल्की सी मुस्कान छोड़ दी। वो इन दो व्यक्तियों की देखभाल करने के लिए बहुत आलसी था। वो सीधे चेन टोंग के पक्ष से गुजरा। फिर, उसने अपने कदमों को रोक दिया और दूर से देखा। उस स्थान पर, लियू मुबाई, जो सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे और असाधारण रूप से सुंदर लग रहे थे, इस तरफ़ घूर रहे थे। वे दोनों एक दूसरे को देखते हैं। हवा में हल्की ठंड बहती हुई लग रही थी और इसने आसपास के छात्रों को चुपचाप अपना मुँह बंद कर लिया। यदि आप मुझे नापसंद करते हैं तो खुद से मुझ पर आएँ। ये लोग मेरे स्तर के अनुरूप नहीं हैं। मू चेन धीरे से हंसे। वो उस स्थान पर अधिक समय तक नहीं रहा और तांग कियान एर को शिविर से बाहर ले आया। वे उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र की ओर तेज़ी से बढ़े। लियू मुबाई ने मू चेन को देखते हुए अपनी आँखें थोड़ी संकुचित कर लीं। उसकी आँखों में एक ठंडी रोशनी चमक रही थी। वाह, लियू यांग ने बोलते हुए अपने दांत किरकिरा कर लिए। चेन टोंग ने एक मुस्कान छोड़ दी, लेकिन उसकी आँखें काफ़ी अंधेरी थीं। यह ठीक है, हम उसे अभी दिखाने देंगे। उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र में मिलने का मौका हमेशा होता है। उस समय कोई भी नहीं देख रहा होगा, इसलिए मैं उसे सिखाऊँगा कि शिष्टाचार क्या है। वह वास्तव में है एक लड़का जो अपने वरिष्ठों का सम्मान नहीं करता।